सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देश की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन कहाँ पर लॉन्च होगी? पुणे में होगी। और अभी डेली Current Affairs में हमने पढ़ा भी है, ये लॉन्च हो चुकी है। इसके जो डब्बे हैं वो एल्यूमिनियम से बने हुए हैं। अगला है विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस, वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे, ये हम 21 अगस्त को मनाते हैं। और सीनियर सिटीजन से आपको याद आएगा 1 अक्टूबर वाला दिन, international day for older person, अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस के रूप में मनाते हैं। अच्छा, 2021 में बात करेंगे, नाइन्टी थर्ड ऑस्कर में बेस्ट फिल्म चुना गया था नोमैडलैंड को। उसमें बेस्ट एक्टर चुने गए थे Anthony Hopkins the Father movie के लिए, और बेस्ट एक्ट्रेस चुनी गई थी फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड नोमैडलैंड मूवी के लिए, जबकि बेस्ट डायरेक्टर थी क्लोए झाओ नोमैडलैंड मूवी के लिए। भारत का पहला स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया था दिल्ली में। बताओ SIDBI, small industries development bank of India का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लखनऊ में। और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर बने अभी एस रमन्ना। अगर आपसे पूछा जाए देश का पहला जानवरों का युद्ध स्मारक ये कहाँ पे स्थापित किया गया, तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश के मेरठ में। और मेरठ में ही राज्य का पहला खेल यूनिवर्सिटी बनेगा जिसका नाम मेजर ध्यानचंद यूनिवर्सिटी रखा जाएगा। इसका नाम मेजर ध्यानचंद के नाम पे रखा जाएगा। भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क कौन सा बना अभी? देहिंग पटकई नेशनल पार्क, जो कि असम का सातवां नेशनल पार्क है। अच्छा आप बताओ असम का छठवां नेशनल पार्क कौन सा बना था? तो आंसर होगा रायमोना नेशनल पार्क, जो कि गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है। और चौदहवें नंबर के थे why we Reddy. और डेली Current Affairs देखते होंगे जब भी बुक्स वाला सेशन आता है और ख़ास तौर पे ऑटोबायोग्राफीज का, तो एन के सिंह का नाम मैंने आपको हमेशा बताया। तो अब बता दो इनकी ऑटोबायोग्राफी आई थी, उसका नाम क्या है। अगला देखते हैं, इलाहाबाद बैंक का विलय किस में हो गया? इंडियन बैंक में हो गया, जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है। इसका टैगलाइन होता है योर ओन बैंक। और वैसे अभी इंडियन बैंक के एमडी सीईओ कौन बने थे? शांतिलाल बने थे। ये भी Current Affairs का प्रश्न है। बुनकरों का शहर किसे कहा जाता है? पानीपत हरियाणा को कहा जाता है, सिटी ऑफ वीवर्स। और बुनकरों से याद आएगा नेकरा सम्मान योजना बुनकरों के लिए थी, ये कर्नाटक ने शुरू की थी। और बुनकरों के लिए एक और एक कारखंडर योजना जम्मू कश्मीर ने शुरू की थी। वैसे राष्ट्रीय हथकरघा दिवस नेशनल हैंडलूम डे कब मनाते हैं? 7 अगस्त को मनाते हैं, ये भी ध्यान रखना आप। पढ़ते आगे।
और हाँ गाइस, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस। देखो आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं।
तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? Crack exam 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं।
बताइए विश्व विरासत दिवस ये हमने 18 अप्रैल को मनाया। इसकी थीम थी complex past diverse future. World liver day 19 April को मनाया। फिर बताइए नेशनल सिविल सर्विसेज डे 21 अप्रैल को मनाया और 21 अप्रैल को world creativity and innovation day विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस भी मनाया। अर्थ डे कब मनाया? तो आंसर होगा 22 अप्रैल को। इसकी थीम थी रिस्टोर our अर्थ। और 22 मार्च को हमने वर्ल्ड वाटर डे मनाया, जबकि 22 मई को वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे मनाया। विश्व पुस्तक व कॉपीराइट दिवस हमने कब मनाया? 23 अप्रैल को। और आपको याद होगा 2021 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी चुना गया था जॉर्जिया की कैपिटल तबलिसी को। विश्व पशु चिकित्सा दिवस हमने 24 अप्रैल को मनाया। थीम क्या रही? कोविड नाइन्टीन संकट पर पशु चिकित्सा प्रतिक्रिया। अच्छा बताओ, किस राज्य ने देश के पहले पशु चिकित्सा एम्बुलेंस नेटवर्क की स्थापना करने की घोषणा की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाते हैं। वर्ल्ड मलेरिया डे 25 अप्रैल को। थीम क्या रही थी? Reaching the zero malaria target. अच्छा, मलेरिया से कुछ साइंस से रिलेटेड प्रश्न आपको पूछता हूं मैं। पहले तो आपको पता है मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। एक्चुअली में ये तो वेक्टर है, वाहक है। वास्तव में तो जो रोग कारक है वो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ है। और वैसे मलेरिया को ख़त्म करने का मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य है 2030 का, और टीबी को ख़त्म करने का 2025 टारगेट है। आपको पता है सिनकोना वृक्ष की छाल से मलेरिया की कौन सी दवाई बनाई जाती है? कुनैन की दवा। और मलेरिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। स्प्लीन को हिंदी में बोलोगे प्लीहा, जिसे आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहते हैं, याद रखना। अच्छा यूं बता दो, मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा था? रोनाल्ड रॉस ने, याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस हम मनाते हैं कब? 26 अप्रैल को। थीम क्या रही? Intellectual property and small business taking big ideas to market. अगला है वर्कर्स मेमोरियल डे, श्रमिक स्मृति दिवस, यह हम 28 अप्रैल को मनाते हैं। थीम क्या रही थी last? Health and safety is a fundamental workers right. अब पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे।
तो बताइए विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 फरवरी को। थीम क्या रही? Pulses to empower youth in achieving sustainable agri food system. और दलहन से आपको याद आएगा यूनाइटेड नेशन ने 2016 को दलहन का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था, इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्सेज। और अगर आपसे पूछे यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने किस वर्ष को ईयर ऑफ मिलेट्स, मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया, तो आंसर होगा 2023 को। बताइए ओलंपिक चैंपियंस के सम्मान में किस विभाग ने ओलंपिक बुलेयार्ड का निर्माण किया? तो आंसर होगा लोक निर्माण विभाग ने, पीडब्ल्यूडी ने। कहाँ पे? दिल्ली में, जहाँ पे टोक्यो ओलंपिक और टोक्यो पैरालंपिक के जो चैंपियंस हैं उसकी स्टेचू लगाई जाएगी। तो ये जो खंड है ये कितना लंबा होगा? 900 मीटर लंबा खंड होगा ये। फिर बताइए आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 को किसने जीता? तो आंसर होगा भारत ने। ये वेस्ट इंडीज में हुआ था। भारत ने रिकॉर्ड पांचवी बार ये खिताब जीता है, इस बार इंग्लैंड को हराया है। बताइए वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक 2022 में सबसे अधिक तत्परता सूचकांक किस देश का रहा? तो आंसर होगा भारत का। सेकंड नंबर पे ब्राजील रहा। मतलब ये इंडेक्स बताएगा कि डिजिटल स्किल सीखने में कौन कितना रेडी है, रेडीनेस इंडेक्स। किसे अठारहवें स्वर्गीय माधव राव लिमये पुरस्कार से सम्मानित किया गया? नितिन गडकरी जी को। सड़क व परिवहन मंत्रालय देखते हैं ये, इनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी नागपुर है। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट ये कहाँ पे लगाया जाएगा? मतलब बायोमास से यहाँ पे हाइड्रोजन बनेगी। बायोमास किसे कहते हैं? फसल के जो अवशिष्ट हो गया ना उसको बायोमास कहते हैं, उससे हाइड्रोजन बनाई जाएगी। ये प्लांट स्थापित किया गया मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। अब बताओ कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया? जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में। इसको नाम दिया है स्नो ग्लू। 40 लोगों के बैठने की कैपेसिटी है यहाँ पे। बताइए ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो आंसर होगा गौतम अडानी। दुनिया में ये 10वें स्थान पे रहे थे इस इंडेक्स में, पहले स्थान पे यानी कि दुनिया में सबसे अमीर तो एलन मस्क हैं। बताइए वित्त मंत्रालय में वित्तीय सेवा विभाग में सचिव बन गए कौन? संजय मल्होत्रा। टॉमटॉम का 2011 का ट्रैफिक इंडेक्स आया था, उसके अनुसार कौन सा भारतीय शहर Top पे रहा? मतलब भीड़ भाड़ वाले शहरों की बात कर रहे हैं तो भारत में सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर बताया था मुंबई को, जो कि दुनिया में पांचवें स्थान पर है। पांचवा सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर है और दुनिया में नंबर वन पे टर्की का इस्तानबुल है। वैसे अभी टर्की का नाम बदल के क्या हो गया? टर्की ये। बताइए विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, तो आंसर होगा 11 फरवरी को। इसकी थीम है equity, diversity and inclusion, water unites us. 2021 के लोकतंत्र सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा 46 नंबर पर रहा। Top पे नॉर्वे था। डेमोक्रेसी इंडेक्स की बात कर रहे हैं जिसको जारी किया था इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने।
फिर बताइए यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने मांझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया था? महाराष्ट्र। फिर बताइए वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के द्वारा दस हजार फीट से ऊपर दुनिया की सबसे लंबी सुरंग किसे बताया? अटल टनल को। ये आपको मिलेगी हिमाचल प्रदेश में। मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने, नाम है मुनीश्वर नाथ भंडारी। किसने E S P N Cricinfo captain of the year पुरस्कार 2021 को जीता? केन विलियमसन ने, न्यूजीलैंड के हैं ये। और E S P N Cricinfo test batting award जीता किसने? ऋषभ पंत ने। दिसंबर 2024 तक भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन किस शहर में बनेगा? आंसर होगा सूरत। और पांच ऑनलाइन पाठ्यक्रम शुरू करने के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज अकादमी के साथ समझौता किया अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। पैंतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले में फोकल थीम देश रहा बांग्लादेश। अब हम लोग कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
तो बताइए किसे सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा रामदरश मिश्रा को। इन्हें इनके कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए ये सम्मान मिला है। और कौन सा नंबर का है? तो इकतीसवें नंबर का है ये सरस्वती सम्मान, जो कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। बताओ विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे ये 7 अप्रैल को मनाया गया। थीम थी अवर प्लेनेट अवर हेल्थ। और सर्बिया के राष्ट्रपति कौन बन गए? अलेक्जेंडर वुसिक बन गए। सर्बिया की कैपिटल बेलग्रेड है, सर्बियाई दिनार यहाँ की करेंसी है। बताइए द मैवरिक इफेक्ट नाम की बुक को किसने लिखा? हरीश मेहता ने। और बताओ कहाँ पर देश के सबसे ऊंचे मेडिकल टावर की नींव रखी गई? ये 2023 तक बनके तैयार होगा। ये बन रहा है जयपुर में, जयपुर का जो एसएमएस हॉस्पिटल है वहाँ पे। और भारत और किर्गिस्तान के बीच में एक विशेष बल अभ्यास का नवा संस्करण अभी कहाँ पे आयोजित हुआ? तो इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। अभी वैज्ञानिकों ने इंसानों के शरीर में नए अंग की खोज की है, उसका नाम बताइए। Respiratory airway secretary. और डीसीबी बैंक के एमडी सीईओ के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया? मुरली एम नटराजन को। इस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है और टैगलाइन होती है वी वैल्यू यू. अच्छा बताइए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने नीदरलैंड में पीले ट्यूलिप फूल की एक प्रजाति का नाम क्या रखा? तो आंसर होगा मैत्री। मैत्री तो एक एक्सरसाइज भी है जो भारत और थाईलैंड के बीच में होती है। मैनामती मैत्री होती है भारत और बांग्लादेश के बीच में। उसके अलावा किस वर्ष को भारत आसियान मैत्री वर्ष घोषित किया गया था? तो आंसर होगा 2022 को। अच्छा बताइए वर्ष 2021 के लिए कृषि उत्पादों के निर्यात में सबसे अधिक निर्यात किसका रहा? तो आंसर होगा चावल का। अग्निपथ प्रवेश योजना का संबंध किससे है? तो आंसर होगा सेना से। ये भारतीय सेना में शामिल होने या फिर प्रवेश करने की एक योजना है अग्निपथ प्रवेश योजना। तीन साल के लिए इसमें शामिल किया जाएगा और इसमें जो भी शामिल होंगे उन सैनिकों को अग्निवीर कहा जाएगा।
और फॉर्ब्स बिलियनियर्स 2022 के अनुसार दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क है। तो गाइज़ ये था आज का आपका Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.